One piece का मांगा चैप्टर 1060 का जो स्पॉइलर आ चुका है। अब देखो यार, मैं स्पॉयलर्स को स्टार्ट करने से पहले मैं अपने कुछ विचार बताना चाहूंगा इस चैप्टर को लेकर के। जिस तरह से स्पॉइलर निकल के आए हैं, मेरा क्या मानना है कि ये चैप्टर किस तरह का हो सकता है। देखो, मैं एक मांगा रीडर हूं और बहुत कम बार ऐसा होता है कि मैं one piece का मांगा रीड करते हुए भाई अंदर से हिल जाता हूं। ऐसा भी ओडा कर सकता है क्या? इससे पहले मैं कब ऐसा हुआ था मालूम? जब लूफी का डेविल फ्रूट अवेकन हुआ था। और अब ये मतलब ये जो स्पॉइलर निकल के आया है ना, क्या ही खतरनाक स्पॉइलर है। तो देखो यार, स्पॉइलर पे आज हम लोग बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मांगा स्पॉइलर वार्निंग दे देना चाहता हूं। अब जो कोई भी देख रहा है अपने रिस्क पे देखो। सबसे पहले बात करते हैं इस चैप्टर के टाइटल की, जो कि होने वाला है लूफी's ड्रीम, जिसके बारे में तुमको आगे पता चल जाएगा। पहला स्पॉइलर ये निकल के आता है, Luffy reveals his dream to the crew and we get to see their reaction. अब देखो यहां पर मेरे कुछ विचार हैं। देखो, अगर तुम मेरा वीडियो आज देख रहे हो, जब ये स्पॉइलर आया है, फ्यूचर का छोड़ दो, आज जब तुम ये वीडियो देख रहे हो, मैं एक बात कहना चाहूंगा, उसने अपने क्रू मेंबर्स को तो बता दिया, लेकिन क्या हमें पता चलेगा? ये सबसे बड़ा सवाल उठता है। और क्या हमारा भी रिएक्शन उनके जैसा ही होगा, वो तो देखना पड़ेगा। लेकिन यहां पर एक सवाल और भी उठता है, लूफी ने अपना ट्रू ड्रीम उसके क्रूमेट्स को अब जाकर के क्यों बताया? क्या तुम्हारे दिमाग में आ रहा है? आ रहा होगा, मुझे पक्का पता है। अब देखो, इसको लेकर के मेरे एक विचार हैं और मैं वो विचार प्रकट करूंगा कि क्या हो सकता है रीजन कि लूफी अब जाकर के वो अपने ट्रू ड्रीम को रिवील कर रहा है अपने क्रू मेंबर्स के सामने। यहां पर एक प्रेडिक्शन है जो कि ये हो सकता है, लूफी का जो क्रू है अब कंप्लीट हो चुका है। पहले के टाइम पे अगर तुम देखो तो भाई उसके क्रू में स्वॉर्ड्समैन है, कुक है, नेविगेटर है, स्नाइपर है, तो शिप बनाने वाला नहीं है। अगर शिप को नुकसान पहुंच जाए तो वो सब काम करता था। फिर वो आ गया तो भाई जो लूफी को हमेशा से चाहिए था म्यूजिशियन, गाना बजाने वाला, वो नहीं था। फिर ब्रुक आया, लेकिन टाइम स्किप के बाद जिनबे आया, और जिनबे जो है उसके क्रू का बहुत ही मेन बंदा में से एक है, because वो उसके क्रू का हेल्समैन है। और हेल्समैन एक तरह से समझ लो कि कार का ड्राइवर, जो कि जितना भी भीड़ हो वो कट करके निकाल दे। उसी तरह से जो जिनबे है वो एक कमाल का हेल्समैन है, और वो जिस हिसाब से यार अपना काम करता है नेक्स्ट लेवल पे है। प्लस वो फिशमैन है, तो हेल्समैन का काम तो बहुत अच्छे से वो करता है। तो अभी के टाइम पे अगर तुम पूरे क्रू को देखो, लूफी के क्रू को, तो भाई पूरा कंप्लीट है। उसको अब कोई एक्स्ट्रा बंदे मतलब एज ए काम के लिए तो नहीं चाहिए। एक्स्ट्रा हो सकता है बाद में फ्यूचर में आकर के ज्वाइन करे, जैसा कि यामाटो, लेकिन जो उसके शिप के लिए जरूरी है, जो उसके क्रू के लिए जरूरी है, ऐसे तो फिलहाल के टाइम पे और कोई क्रू मेंबर नहीं दिखाई देता है। तो हो सकता है यहाँ पर जो है लूफी सोचा होगा अब मेरा क्रू जो है पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है, तो मुझे अपना ड्रीम रिवील कर देना चाहिए। खैर, जब मांगा चैप्टर आएगा तो क्या रिएक्शन होता है तुम सबका, और क्या ओडा हमें भी बताते हैं, वो मैं जानना चाहूंगा। वरना फिर भाई जैसे पहले किया था वैसे यहाँ पर भी कर दे, बस उसके क्रू मेंबर्स का रिएक्शन दिखाए और हमें कुछ ना बताए। वैसे हाँ, यहाँ पे जो है उसके क्रू मेंबर्स के रिएक्शन से ये भी पता चल जाएगा कि इतने टाइम से जो उसको फॉलो कर रहे हैं, उसके साथ साथ चल रहे हैं, उसको कैप्टन मान करके, उसका ड्रीम सुन करके उनका क्या रिएक्शन है, ये देखने में बड़ा मजा आएगा। नेक्स्ट स्पॉइलर निकल के आता है, Sabo continues his call with dragon. Sabo और ड्रैगन का कन्वर्सेशन चल रहा है और क्या कन्वर्सेशन चल रहा है मालूम? सैबो अभी के टाइम पे लुलुसिया किंगडम में है। अब देखो, अगर मैं ये नाम सही से प्रोनाउंस नहीं कर पा रहा हूं तो माफ कर देना। वो हमें ये बताता है कि उसने किसी पर्सन को उस एम्प्टी थ्रोन में बैठे हुए देखा। ये शायद वो वाला सीन हो सकता है जब वो फाइव एल्डर्स इमुसामा के सामने सर झुका रहे थे, ऐसा मेरे को लगता है। और इस चीज को सैबो ने देख लिया, मतलब ये कि अब ड्रैगन को पता चल चुका है कि भाई वर्ल्ड गवर्नमेंट का भी एक बाप है जो सबसे सुप्रीम एम्प्टी थ्रोन में बैठता है। अब वो मेल है या फीमेल है उसका तो पता नहीं है, लेकिन यार अब जो है सैबो ने किसी को पास कर दिया मैसेज, मतलब सैबो अगर मर भी जाता है, वैसे सैबो नहीं मरेगा, लेकिन सैबो अगर मर भी जाता है तो भी किसी और को यह बात पता है और रेवोल्यूशनरी आर्मी को यह बात पता चल चुका है। मतलब ये कि अब रेवोल्यूशनरी आर्मी और ज़्यादा सावधानी से अपना काम करेगी। प्लस एक और बात भाई, रेवोल्यूशनरी आर्मी को भले ही इनका सीक्रेट पता चला, साथ ही साथ एक और बात भी पता चल गया कि अब जो है अगर किसी को टारगेट करना है तो इमू सामा को टारगेट करो, क्योंकि अगर उसको उड़ा दिया तो पूरा वर्ल्ड गवर्नमेंट को आराम से उड़ा सकते हो, लेकिन उस तक पहुंचना नामुमकिन के बराबर है। खैर चलो देखते हैं आगे क्या होता है जब रेवोल्यूशनरी आर्मी अपना पैतरा चलेगी। नेक्स्ट स्पॉइलर में हमें यह बताया जाता है Imu is seen with a map that has Lulusia kingdom crossed out. और इसी के ठीक बाद क्या होता है पता है नेक्स्ट स्पॉइलर में, in the skies of Lulusia kingdom dark clouds start to gather and lightning in strikes left and right. भाई साहब इमू का पावर देख रहे हो क्या खतरनाक है। ये जो अभी लगातार ना ये स्पॉइलर में ईमू का शक्ति प्रदर्शन ही हुआ है। फिर नेक्स्ट स्पॉइलर में ये बताया जाता है an object is seen falling down from the sky onto the country. एक ऑब्जेक्ट आसमान से उस कंट्री के ऊपर गिरता है और उसके बाद नेक्स्ट स्पॉइलर में यह बताया जाता है कि जो लुलुसिया किंगडम है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है। अबे ये चल क्या रहा है? वैसे यार अगर ये पावर है ना इमू सामा का, वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। और मैंने बहुत बार वीडियो में ऐसा कहा है कि इमू सामा वीक कैरेक्टर नहीं है होने वाली, वो बहुत स्ट्रांग होगी और फ्यूचर में यही एक ऐसी कैरेक्टर होने वाली है या होने वाला है जो लूफी को बहुत गंदी तरह से कूटेगी और लूफी के लिए इसको हराना आसान नहीं होगा। अब देखो बहुत सारे one piece फैंस के दिमाग में एक सवाल उठ रहा होगा, ये लुलुसिया किंगडम कहाँ पर है? अगर तुम एनिमे वॉचर हो तो एपिसोड नंबर 880, उस एपिसोड में दिखाया गया था एक किंगडम, एक जगह में पायरेट्स हमला किए थे और उनको जो है रेवोल्यूशनरी आर्मी आकर के रोक देती है, जहां पर हमें रेवोल्यूशनरी आर्मी के जो मेंबर्स है उनके बारे में भी पता चला था, वो भी रिवील्स हुए थे और मांगा चैप्टर 904 में ये हुआ था। तो वो फाइट जहां पर हुआ था वो था लुलुसिया किंगडम। जिस तरह से लुलुसिया किंगडम को डिस्ट्रॉय किया है इसका फोटो मैं मांगा चैप्टर में देखना चाहूंगा। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, इसके रीजन सिंपल है। अगर हमें दिखाया जाता है वो किस तरह से डिस्ट्रॉय होता है, मतलब अगर वो खंडहर की तरह बनता है तो फिर मैं तो कुछ नहीं बोलूंगा, लेकिन अगर वो पूरा एकदम मैप से ही हटने जैसा डिस्ट्रॉय हो जाता, पूरा एकदम धूल बन जाता है, तो मैं बस यही कहूंगा यार कि हो सकता है जो गॉड वैली वाला जो इंसिडेंट है उसको भी ईमू ने ही डिस्ट्रॉय करके हटा दिया होगा। अब रहा बात सैबो का, तो हो सकता है सैबो किसी ना किसी तरह से बच जाएगा, क्योंकि ओडा ऐसे ही मतलब बैकग्राउंड में किसी कैरेक्टर को बात करते करते अचानक से टपका दे, ऐसे अच्छा नहीं लगेगा यार। और सैबो इस तरह से मरते हुए मैं नहीं देखना चाहता, उसको भी अगर डेथ देना है एस की तरह लेजेंडरी दो। खैर चलो नेक्स्ट बात करते हैं जो कि फाइनल स्पॉइलर होने वाला है। The straw hat meet Jewellery Bonney with a bounty of 320 million at the end of the chapter. इस चैप्टर के एंड में ज्वेलरी बॉनी से स्ट्रॉ हैट पायरेट मिलती है। अब यहाँ पर हो सकता है ज्वेलरी बॉनी का जो है नेक्स्ट आर्क में बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो, और हो सकता है यहाँ पर हमें ज्वेलरी बॉनी के बारे में बहुत अच्छे से बहुत सारी चीजें जो है पता चले, वो भी 1060 चैप्टर में नहीं 1061 चैप्टर में पता चलेगा। साथ ही साथ यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा स्पॉइलर भी हैं जो कि निकल के आता है। पहला चैप्टर जो है फोकस किया है क्रू के ऊपर, जो कि ऑब्वियसली सच बात है यार। नेक्स्ट जो है यहाँ पर हम ईमू सामा को बात करते हुए देखेंगे। Third, the five elders are in the chapter. मुझे जहां तक लगता है यहाँ पर जो है पांच बुढ़े और ईमू सामा का कन्वर्सेशन दिखाया जाएगा, और यहाँ पर ये जो कन्वर्सेशन होगा ना ये बहुत इंपॉर्टेंट कन्वर्सेशन होगा, और इस कन्वर्सेशन से बहुत सारे one piece के थ्योरीज निकल के आएंगे। साथ ही साथ हमें जो है यहाँ पर हो सकता है जो वाइट सेंचुरी के बारे में भी थोड़ा बहुत हिंट मिले यार। प्लस ईमू सामा का पावर देख के तुम सबका क्या मानना है मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। और हाँ यार, वो वाला जो आसमान से आकर के नीचे जो मारा था ना ईमू सामा ने, क्या यहाँ पर ये निकल के आ सकता है कि ईमू सामा के पास एंशिएंट वेपन यूरेनस का एक्सेस है? क्या उसके पास यूरेनस है? मुझे नहीं मालूम, लेकिन ऐसा भी हो सकता है। खैर चलो देखते हैं, चैप्टर जब आएगा अच्छे से पता चल जाएगा, देख के बता पाऊंगा यार। तुम सबका क्या मानना है? कमेंट बॉक्स खाली है, कुछ पूछना है पूछो यार। वीडियो पसंद आया लाइक मारो, चैनल पे नए आ गए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।